नमस्कार, आप सभी दर्शकों का बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ राहुल सौमित्र। आप देख रहे हैं बड़ी खबर। अमेठी से खबर है, किराने की दुकान में भीषण आग लगी है। अमेठी में फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियां मौके पर मौजूद है। आग पर काबू पाने की कोशिश जारी है। ये जानकारी मिली है अमेठी के संवाददाता के द्वारा कि ऐसा शॉर्ट सर्किट की वजह से हुआ है और शॉर्ट सर्किट की वजह से ही आग लगी है। गौरीगंज इलाके के सुल्तानपुर रोड का यह मामला है जहां पर भीषण आग लग गई है। किराने की दुकान में भीषण आग लगी है और उसे बुझाने की पूरी कोशिश की जा रही है। फायर ब्रिगेड की मौके पर कई गाड़ियां वहां पर मौजूद हैं और आग को बुझाने की कोशिश कर रही हैं। इन तस्वीरों के जरिए आप देख सकते हैं और अंदाजा भी लगा सकते हैं कि आग कितनी भीषण रही होगी और ये शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगी है, ये भी जानकारी निकलकर सामने आई है। पहले स्थानीय लोगों ने आग बुझाने की कोशिश की, जब उनसे नहीं हुआ तो तुरंत फायर ब्रिगेड को इस बात की जानकारी दी और मौके पर फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियां वहां पर पहुंची हैं। देखिए, ये शुरुआत की तस्वीर है। आगरा में वाहन चेकिंग के दौरान बदसलूकी हुई है। रईस जादों का सदर पुलिस से विवाद हो गया है। बिना नंबर की जगुआर सवार रईस जादों की गुंडई देखने को मिली है। रईस जादों ने पुलिसकर्मी को धमकी दी है, पुलिस वालों को वर्दी उतरवाने की धमकी दी है, गाली गलौच और धक्का मुक्की भी की है। रईस जादों के खिलाफ सदर थाने में मामला दर्ज हो गया है। देखिए, मामला दर्ज होने से कुछ नहीं होगा जब तक उत्तर प्रदेश पुलिस उन जगुआर वालों को सबक नहीं सिखाती है। क्योंकि नंबर प्लेट तो उनकी गाड़ी में था नहीं, लेकिन फिर भी वो उनके बारे में जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। रईस जादों का सदर पुलिस से विवाद हो गया और बिना नंबर की जगुआर सवार रईस जादों ने गुंडई की है। उन्होंने वर्दी उतरवाने की धमकी दी है। अगर पुलिस चाहती तो नाकाबंदी करके उसे पकड़ सकती थी। बहरहाल पुलिस ने एफआईआर लिख लिया है। वाहन चेकिंग के दौरान बदसलूकी हुई है। जब पुलिस ने नंबर प्लेट के बारे में जानकारी मांगी तो उन लोगों ने कहा कि हम आपकी वर्दी उतरवा देंगे, जानते नहीं हो। इस तरह की बातें उन लोगों ने कही है। यानी उन्होंने अपने रसूख का इस्तेमाल किया है और पुलिस पर धौंस दिखाने की कोशिश की है। प्रशांत कुलश्रेष्ठ इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं फोन लाइन पर। प्रशांत, उन रईस जादव के बारे में कोई इंफॉर्मेशन हुई है जिन्होंने आगरा पुलिस को सीधे चुनौती दी है?
बिल्कुल राहुल, आगरा पुलिस को जो चुनौती देने वाले रईस जादा जो नियाजुद्दीन है वो एक कैफे का मालिक है और आगरा का जो कैंटोनमेंट एरिया है, जो रिहायशी एरिया है, वहां उसका कैफे स्थित है। और इस कैफे का जो स्वामी है, जो नियाजुद्दीन है, वो सदर थाना क्षेत्र यानी सदर बाजार में अपना कैफे चलाता है। रसूख की दम पर जब ये अपनी जगुआर कार ला रहा था, जिसमें दो अन्य लोग भी मौजूद थे, पुलिस ने जो मुकदमा लिखा है 332 और 353 यानी सरकारी कार्य में बाधा और पुलिस से अभद्र व्यवहार, गालियां देना, बदसलूकी करना। तो ये एक बड़ा मामला है कि रईस जादों की धौंस के आगे पुलिस लाचार बनी रही। हालांकि पुलिस ने इसमें नियाजुद्दीन और उनके दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया, वो दो लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है और जो जगुआर कार है उसका नंबर भी हरियाणा से रजिस्टर है, उस नंबर को भी पुलिस ने अपनी तहरीर में खोल दिया है। पुलिस से लगातार बातचीत हम करने का ये प्रयास कर रहे हैं, उनसे बातचीत ये जानना चाह रहे हैं कि जब जगुआर कार में मौजूद लोग पुलिस से बदतमीजी करते रहे, ट्रांसफर कराने की धौंस देते रहे, देख लेने की धमकी देते रहे, तो पुलिस ने मौका वारदात पर ही तत्काल गिरफ्तार कर उन्हें सलाखों के पीछे क्यों नहीं पहुंचाया? क्या ऐसी मजबूरी पुलिस की फंस गई थी कि केवल मुकदमा लिखने के बाद महज एक औपचारिकता पूरी कर दी गई?
चलिए, यानी पुलिस औपचारिकता भर पूरी कर रही है। खबर मथुरा से है, जहां लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने शराबियों पर कार्रवाई की है। ओम बिरला इंदौर इंटरसिटी में यात्रा कर रहे थे। उस दौरान 5 लोग शराब के नशे में धुत होकर S1 coach में हुड़दंग मचा रहे थे। ये एक स्लीपर कोच है। ट्रेन में शराब पीने का वीडियो वायरल हो गया, जिसकी सूचना ओम बिरला ने आरपीएफ को दी। सूचना के बाद पहुंची आरपीएफ ने 5 युवकों को गिरफ्तार किया और सभी को निजी मुचलके पर छोड़ दिया। थाना आरपीएफ में आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया। ये मामला इंदौर इंटरसिटी ट्रेन के D5 का है। इसी ट्रेन में लोकसभा के स्पीकर भी यात्रा कर रहे थे। मोहन श्याम शर्मा, ये लोग तो ट्रेन पे पूरी पार्टी कर रहे थे। ये ओम बिरला क्या उसी ट्रेन में सफर कर रहे थे जिनके शिकायत के बाद ये कार्रवाई हुई है?
जी बिल्कुल राहुल, बताना चाहूँ पूरा जो मामला है, मथुरा पहुंचते इंदौर जो इंटरसिटी ट्रेन थी उसमें ओम बिरला थे और रावल वाला जो कोच के अंदर ही एक दूसरी जो सीट वाला रिजर्व होता है उसमें बैठे हुए थे वो लोग, और बराबर में चौके एक ही रास्ता होता है, गेट होता है, बराबर खिड़कियां भी होती है, वहां से आवाज आ रही थी और बहुत तेज तेज वो लोग आवाज कर रहे थे, गालियों आपस में बदतमीजी कर रहे थे, हंसी मजाक कर रहे थे। उसको लेकर के जो ओम बिरला ने आपत्ति जताई तो अपने जो पीए थे उनके राघवेंद्र उनको भेजा उनको समझाने के लिए, और पीए ने उनको समझाया तो लोगों ने पीए से अभद्रता कर दी, बदतमीजी कर दी। और जब बदतमीजी और अभद्रता की तो पीए ने उसकी सूचना पुलिस को दी। पुलिस ने जाकर के पुलिस आई, पुलिस ने ट्रेन को रुकवाया। रुकवाने के बाद में तलाशी दी गई तो उनके कोच से बाकायदा उनकी सीट के पास से शराब की बोतलें, नमकीन, कोल्ड ड्रिंक, सोडा सारा कुछ बरामद किया गया। 5 लोगों को पुलिस ने हिरासत में लिया, जिनके खिलाफ जीआरपी पुलिस ने मुकदमा भी दर्ज किया। डीसी मुचलके में 5 सभी लोगों को छोड़ दिया गया है।
शुक्रिया मोहन श्याम शर्मा इस इंफॉर्मेशन के लिए आपका। कानपुर से खबर है, युवक की निर्मम हत्या से सनसनी फैल गई है। कुल्हाड़ी से काटकर युवक की हत्या की गई है।
होटल संचालक की निर्मम हत्या की गई है। कन्नौज के दाईपुर निवासी की हत्या की गई है। बिल्हौर थाना क्षेत्र के गांगूपुर की यह घटना है। बड़ी खबर है। कानपुर में युवक की निर्मम हत्या से सनसनी है। कुल्हाड़ी से काटकर युवक की हत्या की गई है। वजह सामने आई है अवनीश, ऐसा क्यों किया गया है?
देखिए, जिस तरह के घटनास्थल पर साक्ष्य मिले हैं उससे ये प्रतीत हो रहा है कि जिस कुल्हाड़ी का प्रयोग किया गया है, बड़ा नृशंसपूर्ण तरीके से पूरी हत्याकांड को अंजाम दिया गया, तो कहीं ना कहीं रंजिश जैसी बात प्रतीत आ रही है और उसको घटना को लूट का रूप देने के लिए वहाँ सामान फैला दिया गया, रुपए फैला दिए गए, तो हत्या के बाद उसको बिल्कुल लूट का रूप दिया गया है। लेकिन विशुद्ध रूप जिस तरह की हत्या की गई उसे लग रहा है कहीं ना कहीं आदमी कोई पुरानी रंजिश से कुल्हाड़ी से काट हत्या की है।
चलिए, बहुत शुक्रिया आपका इस जानकारी के लिए अवनीश दीक्षित। पुरानी रंजिश एक वजह हो सकती है, ऐसा अवनीश का मानना है। योगी कैबिनेट की बैठक आज है। जैसा कि आप जानते हैं, मंगलवार को योगी आदित्यनाथ की कैबिनेट की बैठक होती है। कई अहम प्रस्तावों पर आज मुहर लग सकती है। मुख्यमंत्री योगी की अध्यक्षता में बैठक होगी। बैठक में कई प्रस्ताव को मंजूरी मिल सकती है। 11 बजे लोकभवन में बैठक होगी। मॉब लिंचिंग को लेकर मुआवजे का प्रस्ताव पास हो सकता है। मृतकों के परिजनों को मुआवजे का प्रस्ताव पास हो सकता है। गुड़ खांडसारी के लिए एक मुश्त समाधान योजना आ सकती है, प्रोत्साहन मिल सकता है। जेवर एयरपोर्ट को निःशुल्क जमीन देने का प्रस्ताव भी आ सकता है। जमीन उपलब्ध कराने का प्रस्ताव को मंजूरी मिल सकती है। फिल्म सुपर 30 के लिए वैट की प्रतिपूर्ति का प्रस्ताव भी आ सकता है, चूंकि उत्तर प्रदेश सरकार ने ही फिल्म सुपर 30 को टैक्स फ्री किया था। ये तमाम प्रस्ताव आज आ सकते हैं। आज सभी मंत्रालयों के एक एक प्रस्ताव लगे हुए हैं, जिनमें से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को कुछ अहम प्रस्ताव पर मुहर लगानी है। कब्रिस्तान से जुड़ा प्रस्ताव आ सकता है, प्रोन्नत संबंधित नियमों में बदलाव का प्रस्ताव आ सकता है, उद्यान विभाग के संवर्ग 4 को लेकर विचार किया सकता है, कर्मियों के समायोजन पर प्रस्ताव आ सकता है। इसके साथ अधीनस्थ कृषि सेवा नियमावली में संशोधन हो सकता है। तृतीय संशोधन पर मुहर लग सकती है। योगी कैबिनेट की आज अहम बैठक है। कई अहम प्रस्तावों पर आज योगी आदित्यनाथ की मुहर लग सकती है, क्योंकि योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में ही कैबिनेट की बैठक होती है। मुख्यमंत्री ही कैबिनेट की बैठक की अध्यक्षता करता है। आज सभी मंत्रालयों के एक एक प्रस्ताव लगे हैं और आज एक बात यह भी देखने वाली है कि मुख्यमंत्री ने यह बहुत क्लियर कह दिया था कि प्रमुख सचिव से नीचे लेवल का ऑफिसर्स नहीं होना चाहिए, चूंकि पिछली बार लोक निर्माण विभाग के सचिव को सीएम योगी आदित्यनाथ ने सीधे वापस कर दिया था और उसके बाद ये आदेश दिया था कि प्रमुख सचिव से नीचे लेवल का ऑफिसर नहीं होना चाहिए। संजय सिंह चौहान इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर हैं। संजय सिंह चौहान, आज कौन से प्रमुख प्रस्तावों पर मोहर लगेगी वो बताइए आप।
बिल्कुल राहुल जी, मैं बता दूं आपको कि कई ऐसे हैं जिनके प्रस्तावों पर मुहर लगने की संभावना जताई जा रही है, चाहे गन्ना विभाग के गुड़ के भंडारण को लेकर के हो या मॉब लिंचिंग में भी जिस तरीके से प्रस्ताव पर मुहर लग सकती, मॉब लिंचिंग में जो पीड़ित लोग हैं उनको किस तरीके से राहत दी जाए, प्रस्ताव पर मुहर।
चलिए संजय, आपसे बातचीत करने की कोशिश की जाएगी, आपकी आवाज क्लियर नहीं पहुंच रही। फिलहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी इंफॉर्मेशन के लिए। बागपत में टीचर की बेरहमी सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। टीचर की बेरहमी का वीडियो वायरल हो रहा है। उठक बैठक ना कर पाने पर छात्र को पीटा गया है। छात्र को डंडों से पीटा गया है। जमीन पर गिरे छात्र को डंडों से पीटा गया है। उठक बैठक के बाद परेड निकलवाई गई है। ये वीडियो हम आपको बता दें कि 5 दिन पुराना है। रमला के मुस्लिम इंटर कॉलेज का ये मामला है, जहां पर छात्रों को मारा पीटा जा रहा है। शिक्षा देने के बजाय मारा पीटा जा रहा है। ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें हैं जो आप देख रहे हैं। टीचर की बेरहमी का वीडियो आप देख रहे हैं। छात्र को डंडे से पीटा गया है। देवेंद्र सिंह चौहान फोन लाइन पर इस वक्त हमारे साथ हैं। देवेंद्र, ये किस स्कूल का मामला है और ऐसा अध्यापक क्यों कर रहे हैं?
जी राहुल, बताना चाहूंगा, रमवाला थाना क्षेत्र के मुस्लिम इंटर कॉलेज का मामला है, जहां कुछ छात्रों को पहले परेड कराई जाती है, उठक बैठक की परेड कराई जाती है। करीबन 30 बच्चे आसपास उनकी परेड कराई जा रही है और उनको साफ तौर पर जो बच्चा गिर जा रहा है उनको लाठी डंडों से पीटा जा रहा है। साफ तौर पर बिल्कुल जो जल्लाद बना हुआ है, जो अध्यापक है, वो साफ तौर पर तस्वीरों में दिख रहा है। और ये तकरीबन 5 दिन पुरानी वीडियो बताई जा रही है और इसकी जो वीडियो वायरल हो रही है बड़े पैमाने पर, जिस तरीके से एक जो अध्यापक बताया जा रहा है, ये अध्यापक बीजेपी के अल्प कोष्ठ के जो प्रकोष्ठ है जिलाध्यक्ष बताए जा रहे हैं। साफ तौर पर उन युवकों को इस तरीके से बर्बरी, यानी कहीं ना कहीं जो मुस्लिम जो विद्यालय है इसमें साफ तौर पर झलक रहा है कि जिस तरीके से वहाँ लाठी डंडों से छात्रों की पिटाई होती है, पशुओं की तरह उनके साथ ट्रीट होता है और उनको बुरी तरह मारा पीटा जा रहा है। साफ तौर पर इस मामले को लेकर जिस समय अधिकारी लोग पूछा है मामला, अधिकारी कोई भी इस पर साफ तौर पर चुप्पी साधे बैठे हैं। राहुल।
चलिए, बहुत शुक्रिया देवेंद्र चौहान इस जानकारी के लिए आपका। तो मुस्लिम इंटर कॉलेज का ये मामला है जहां पर बेरहम टीचर बच्चों को मार पीट रहा है। टीचर की बेरहमी का सीसीटीवी कैमरे में रिकॉर्ड हो गया है उनकी बेरहमी।
ए भाई ये देख कुकर घेर दिया।
उठक बैठक ना कर पाने पर छात्र को पीटा गया है। छात्र को डंडे और लातों से पीटा गया है। जमीन पर गिर गए हैं छात्र, उसके बजाय उठाने के बजाय उन्हें डंडे से पीटा गया है।
ए भाई ये देख कुकर घेर दिया।
ए भाई ये देख कुकर घेर दिया।
लखनऊ से खबर है, 12 बजे से मुहर्रम का जुलूस निकलेगा। आशूरा का जुलूस 12 बजे से निकलेगा। सैकड़ों ताजिए के साथ आशूरा का जुलूस 12 बजे से निकलेगा। पुराने लखनऊ में सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद कर दी गई है। पूरे शहर में पुलिस ने डायवर्जन किया हुआ है। सुरक्षा में पुलिस और अर्धसैनिक बलों की तैनाती की गई है। इमाम हुसैन की याद में आशूरा का जुलूस आज निकलेगा। आज ही के दिन इमाम हुसैन शहीद हुए थे। आशरा ए मुहर्रम को हुसैन को शहादत मिली। पुराने लखनऊ में कई जगहों पर मजलिस का आयोजन किया गया है। 12 बजे से आज जुलूस निकलेगा। मुहर्रम पर अलर्ट। दिल्ली मुहर्रम पर देश में आतंकी हमले का अलर्ट। दिल्ली समेत कश्मीर समेत कई राज्य में आतंकियों के निशाने पर है। खुफिया विभाग ने जानकारी देकर अलर्ट किया है। कल सोपोर में 8 आतंकवादियों को पकड़ा गया था। आतंकी दुकान खोलने वालों को धमकी दे रहे हैं, यानी आतंकी जो दुकान खोल रहे हैं उनको धमकी दे रहे हैं, लेकिन ये धमकी मिल कैसे रही है? कश्मीर में पुख्ता सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं और ये आतंकी कैसे धमकी दे सकते हैं, ये बात अपने संवाददाताओं से पूछते हैं। मुहर्रम पर देश भर में अलर्ट है। कई राज्य आतंकियों के निशाने पर हैं। खुफिया विभाग ने इस बात की जानकारी राज्यों को दी है। आतंकी दुकान खोलने वालों को धमकी दे रहे थे। आतंकी दुकान खोलने वालों को धमकी दे रहे हैं और ये धमकी कैसे वो दे सकते हैं? मुहर्रम पर देश में आतंकी हमले में अलर्ट है। और दो संवाददाता इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। आवेश उस्मानी दिल्ली से हमारे साथ जुड़े हैं, संजय सिंह चौहान इस वक्त लखनऊ से जुड़े हुए हैं। आवेश, खुफिया विभाग ने कई अलर्ट जारी किया गया है। खुफिया विभाग को कहां से इनपुट मिला है, क्या इनपुट मिला है, कहां से तो मत बताइए, लेकिन इनपुट क्या मिला है? कई राज्यों में आतंकी खतरे के बात सामने आई है।
जी बिल्कुल, कई राज्यों में आतंकी खतरे जो हैं वो उसको लेकर खुफिया विभाग ने अलर्ट जारी किया और कल जिस तरह से सोपोर में कई 8 आतंकियों को गिरफ्तार किया गया, उसके बाद लगातार उनसे पूछताछ चल रही है। राजस्थान में भी बाढ़ के नीचे से जो इंटरनेशनल बॉर्डर है उसमें जो तार की बॉर्डरिंग है उसके नीचे से कुछ आतंकवादी घुसते हुए पकड़े गए थे। उसके अलावा केरल में भी ऐसी खबरें थीं पहले भी और फिर बाद में ऐसा खबर आया कि कुछ आतंकवादी जो हैं वो बोट के सहारे केरल में इंटर कर सकते हैं और आतंकवादी वारदात को अंजाम दे सकते हैं। क्योंकि 370 हटने के बाद से पाकिस्तान लगातार बौखलाया हुआ है और बॉर्डर पे जो है अपनी फ़ौजों को बढ़ा दिया और लगातार क्रॉस फायरिंग बहुत ज़्यादा बढ़ा दी है। इसकी वो देखकर ऐसा अंदेशा है और कुछ खुफिया विभाग को सूत्रों के हवाले से खबर भी मिली है, उसको लेकर काफ़ी अलर्ट जो है वो दिल्ली में भी जारी है और जम्मू कश्मीर में हाई अलर्ट पर रखा गया है। इसके अलावा देश के अन्य राज्य जो हैं उनको भी सभी राज्यों से अलर्ट पर रहने के लिए कहा गया है, क्योंकि जिस तरह से आतंकी लगातार कोशिश कर रहे हैं भारत में इंटर होने की पाकिस्तान की तरफ से, उसको लेकर सुरक्षा अलर्ट भी जारी है। और अगर सुरक्षा व्यवस्था की दिल्ली में बात करें, आज मुहर्रम है, मुहर्रम का जुलूस निकलना है तो कई रास्तों पे रोड जो है वो डाइवर्जन किया गया। उसके अलावा सुरक्षा के सख्त से सख्त इंतजाम जो हैं वो पुलिस की तरफ से की गई है, वाहनों की चेकिंग की जा रही है लगातार और रोड पे सीसीटीवी कैमरे कई जगह इंस्टॉल किए गए हैं ताकि सुरक्षा की सख्त से सख्त जो सुरक्षा है वो दिल्ली में की जा सके और किसी भी अप्रिय घटना को होने से पहले उसको रोका जा सके।
बिल्कुल, संजय सिंह चौहान भी इस वक्त हमारे साथ लखनऊ से जुड़े हुए हैं। संजय, लखनऊ पुलिस कितनी मुस्तैद दिखाई दे रही है, आप कहां पर मौजूद हैं और आपको क्या देखने को मिला?
बिल्कुल राहुल जी, मैं बताऊं आपको कि मैं इस समय इमामबाड़े पे मौजूद हूं, जहां पर जुलूस आकर के यहां मातम होता है हर वर्ष यहीं पर। तो सुरक्षा की अगर बात करें तो उसके पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। राजधानी लखनऊ के जो पुराना लखनऊ है वहाँ के जो संदिग्ध इलाके हैं, उसके पहले भी जो है पुलिस ने वहाँ पर पूरी तरीके से अलर्ट पे है और वहाँ जो है तैनाती की गई है। साथ ही जुलूस जो है वो करीब 12 बजे निकलेगा पुराने लखनऊ से और कई इलाकों से डाइवर्जन किया गया है, क्योंकि ये मातम का जुलूस है, काफ़ी बड़ी संख्या में लोग इसमें शामिल होते हैं। क्योंकि लोग अपने अपने घरों से ताजियों को लेकर के पुराने लखनऊ में पहुंचने लगे हैं, तो हालात जो है एकदम काबू है। कुल मिलाकर जुलूस 12 बजे निकलेगा तो उस पर पुलिस पूरी तरीके से अलर्ट है और पुराने लखनऊ में भारी संख्या में पुलिस बल भी तैनात किया गया है। राहुल जी।
बहुत शुक्रिया संजय सिंह चौहान इस पूरी जानकारी के लिए। दिल्ली से आवेश उस्मानी ने भी जानकारी दी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। यानी खुफिया विभाग ने कई राज्यों को अलर्ट किया है, चूंकि ऐसी आशंका है कि आतंकी हमले हो सकते हैं, इसी बाबत खुफिया विभाग ने सभी को अलर्ट किया है। लखनऊ में आज 12 बजे से ताजिए के जुलूस निकलेंगे, इसके लिए एहतियात के तौर पर कई रास्तों को डाइवर्ट किया गया है। आगे बढ़ेंगे, एक अहम खबर है नोएडा से। प्राधिकरण के ऑफिसर चीन जाएंगे। सीईओ ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण नरेंद्र भूषण ये चीन जाएंगे। सीईओ अरुण वीर सिंह भी चीन जाएंगे। IT के सचिव कुमार प्रशांत भी चीन जाएंगे। सीएम के विशेष सचिव अवनीश कुमार भी चीन जाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक उद्योग को बढ़ावा देने के लिए ये चीन के दौरे पर जा रहे हैं।
ग्वांगझाओ में निवेश सम्मेलन में ये शिरकत करेंगे। 17 सितंबर से 21 सितंबर तक यहां पर कार्यक्रम रखा गया है और हमारे उत्तर प्रदेश के कई सीनियर ऑफिसर वहां जा रहे हैं और चीजों को समझने के लिए जा रहे हैं। चूंकि चाइना में आप ये जानते ही हैं, देखते भी हैं कि वहां पर इलेक्ट्रॉनिक सामान कितने सस्ते मिलते हैं और जिसकी डिमांड पूरे विश्व में है। सीईओ ग्रेटर नोएडा नरेंद्र भूषण जा रहे हैं, सीईओ अरुणवीर सिंह जा रहे हैं। अब आपको दानिश ये बताएंगे, जो कि हमारे नोएडा के संवाददाता हैं, कि आखिरकार ये लोग चीन क्यों जा रहे हैं और इनका दौरा कितने दिन का है। दानिश।
बिल्कुल, देखिए, चीन के अंदर एक बहुत बड़ा उद्योग है इलेक्ट्रॉनिक उद्योग, और हिंदुस्तान में वो उद्योग की कमी है।
ओके,
कहीं ना कहीं उसी उद्योग को बढ़ावा देने के लिए ये दौरा आयोजित किया गया है।
ठीक है,
प्रतिनिधिमंडल यहाँ आयोजित जाएंगे, चीन जाएंगे, वहां पे ग्वांगझोउ में जो सम्मेलन हो रहा है निवेश को लेकर, इलेक्ट्रॉनिक निवेश को लेकर, 17 सितंबर से लेकर 21 सितंबर तक, उस बीच वहां पर जो सम्मेलन है उसमें शिरकत करेंगे।
हाँ
सीईओ यमुना प्राधिकरण अरुणवीर सिंह मौजूद रहेंगे, सीईओ ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण नरेंद्र भूषण मौजूद रहेंगे और साथ ही जो मुख्यमंत्री के विशेष सचिव हैं कुमार प्रशांत, वो भी वहां पर मौजूद रहेंगे। तो कई बड़े अफसरान।
बिल्कुल, यानी ये सारे ऑफिसर्स वहां मौजूद रहेंगे। आपका बहुत शुक्रिया। अर्थव्यवस्था मंदी की गहरी खाई में गिरती जा रही है, ऐसा प्रियंका गांधी वाड्रा ने लिखा है ट्वीट करके। लाखों हिंदुस्तानियों की आजीविका पर तलवार लटक रही है। ऑटो सेक्टर और ट्रक सेक्टर में गिरावट दर्ज की गई है। ये सारी बातें प्रियंका गांधी वाड्रा ने लिखी है। सरकार कब अपनी आंखें खोलेगी, ये भी सवाल उन्होंने ही पूछा है। और इस खबर के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल से इतना ही। नमस्कार।